Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज हम डिस्कस करेंगे कंप्यूटर से रिलेटेड Important MCQ और ये वो MCQ हैं जो ऑलरेडी एग्जाम्स में पूछे गए हैं। आप देख सकते हैं कि हर एक क्वेश्चन के नीचे जो है डेट और किस एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है वो लिखा हुआ है। तो जितने भी एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सारे के सारे हम डिस्कस करेंगे। आज की वीडियो में एक से लेकर के पचास तक क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, फिर अगली वीडियो में और क्वेश्चन उसको भी कवर करेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें ताकि ऐसी वीडियोस आपको मिलता रहे। और ये जो वीडियो है सभी एग्जाम्स के लिए सुपर इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित में से कौन विश्व का पहला लैपटॉप कंप्यूटर बाजार में लाया? ठीक है, यहाँ पर कंपनियों के नाम दे रखे हैं और आपको बताना है कि इनमें से कौन सी कंपनी थी जो पहले लैपटॉप लेके आई थी। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, इप्सन जो कंपनी है उसके द्वारा सबसे पहली बार जो है लैपटॉप लाया गया था बाजार में। कब लाया गया था? तो सन भी आपको याद रखना है उन्नीस सौ इक्यासी में। ठीक है, नाइनटीन एटी वन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर में गणनाएँ करने के लिए कौन सा अवयव मुख्यतः उत्तरदायी होता है? तो इसका सही आंसर है option number C, arithmetic logic unit. ठीक है, ए एल यू आपसे फुल फॉर्म भी पूछता है एग्जाम में। ए एल यू की फुल फॉर्म क्या होती है? तो याद रखें अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट में सूचना लेने के लिए किस अनुप्रयोग का प्रयोग किया जाता है या किस एप्लीकेशन का यूज़ किया जाता है? तो उसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, option number B web browser. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेलनेट का तात्पर्य है। टेलनेट क्या होता है आपको बताना है। तो याद रखें इसका सही आंसर है option number C, teletype network, teletype network. Next question है, सिस्टम को बूट करने का क्या अभिप्राय है? तो बूट करना, जैसा कि सबको पता है कि जब भी हम बूट करते हैं तो इसका मतलब हम ऑपरेटिंग सिस्टम जो है अपलोड कर रहे हैं अपने सिस्टम में। ठीक है, तो चलिए आप मुझे कमेंट में बताइए किन्हीं चार ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम, ठीक है ना, ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर का नाम सॉरी, आपको बताना है कमेंट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओके नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है ऑपरेटिंग सिस्टम में राउंड रॉबिन शेड्यूलिंग से क्या तात्पर्य है? क्या तात्पर्य है? तो इसका सही आंसर है option number B, process allocation policy. Next question है, निम्न में से या निम्न में कौन युक्त युक्त युक्ति युक्त ऑपरेटर नहीं है? तो इसका सही आंसर है option number A, add, A double D. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेबल, टेबल की पंक्तियों को अद्भुत ढंग से पहचानने वाले गुण को कौन सी कुंजी कहा जाता है? तो उसे हम कहते हैं प्राथमिक कुंजी, ठीक है, प्राइमरी की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संकर कंप्यूटर में निम्न में किन विशेषताओं का समन्वय होता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अनुरूप तथा अंकीय कंप्यूटरों का। ठीक है, आप देख सकते हैं संकर कंप्यूटर यानी कि हाइब्रिड कंप्यूटर और अनुरूप का मतलब एनालॉग कंप्यूटर, ठीक है, इन दोनों का समन्वय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी डिस्क प्रचालन तंत्र कमांड है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, फॉर्मेट। ठीक है, फॉर्मेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कोई कंप्यूटर कोई क्रमादेश लागू करता है तो वह क्रमादेश कहाँ पर अटक जाता है? तो ये अटकता है, याद रखें, हार्ड डिस्क में, ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या द्वितीयक संचय यूनिट नहीं है? तो इसका सही आंसर है option number A, RAM, R A M यानी रैंडम एक्सेस मेमोरी। और एक चीज़ आप याद रखें कि इसे प्राइमरी स्टोरेज यूनिट भी कहते हैं, ठीक है। और द्वितीय अगर आपको आपसे पूछे कि सेकेंडरी स्टोरेज यूनिट कौन-कौन सी है, तो ये नीचे नाम दिए गए हैं, फ्लॉपी, डीवीडी और चुंबकीय टेप, ये सारे के सारे सेकेंडरी स्टोरेज यूनिट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर पर आरोपित ज़्यादातर त्रुटियाँ किस कारण होती हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, क्रमादेश त्रुटि। ठीक है, सबसे ज़्यादा जो गलतियाँ होती हैं वो होती हैं प्रोग्राम एरर की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंकीय संगणक, संगणक बोलते हैं कंप्यूटर को, अंकीय संगणक द्वारा डेटा तथा प्रोग्राम को संकेतिक शब्दों में बदलने के लिए किस प्रणाली का उपयोग होता है? तो इसका सही आंसर है बाइनरी या द्विगुण प्रणाली का। ठीक है, बाइनरी जो कि 0 और 1 के बीच होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्सेल में निम्न में कौन सा प्रकार्य सूची के अंतर्गत उच्चतम मान ज्ञात करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है? तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, मैक्स। ठीक है, मैक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में डैश हमें चुने गए पैराग्राफ को बाईं ओर खसकाने की अनुमति देता है। तो इसका सही आंसर है option number A, decrease indent. ठीक है, डिक्रीज इंडेट जो होता है ये हमें पैराग्राफ को बाईं ओर खिसकाने की अनुमति देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में डैश फलन तर्क के रूप में पारित मानों में से सबसे छोटे मान को लौटाती है। तो इसका सही आंसर है min, M I N, min. Next question है, एम एस एक्सेल डैश का एक अभिन्न रूप है। तो याद रखें ये एम एस ऑफिस का जो है एक अभिन्न रूप है। एम एस ऑफिस में क्या क्या चीज़ें आ जाती हैं? M S Word, M S Excel, M S PowerPoint, ये सब, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन लैब जावा कार में आपकी कार का नेटवर्क बाहरी दुनिया से जोड़े रखने के लिए किस प्रौद्योगिकी का प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अंत स्थापित प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल जो है किया जाता है, ठीक है, जिसे हम इंग्लिश में कहेंगे एम्बेडेड टेक्नोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से लीफो संरचना बताइए। ठीक है, लीफो क्या होता है? वो संरचना जो कि बाद में आओ और पहले जाओ की प्रक्रिया पर आधारित होती है। तो इसका सही आंसर है चट्टा, या जिसे हम कह सकते हैं ढेर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक प्रकार का इंटरनेट खाता जिसमें कंप्यूटर को सीधा नेट के साथ नहीं जोड़ा जाता है तो वो कहलाता है सेल खाता। ठीक है, सेल खाता या सेल अकाउंट भी हम इसे कह सकते हैं। देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन और, आईएसपी का फुल फॉर्म आपसे एग्जाम में पूछता है, तो याद रखें इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, या हिंदी में इसे हम कहेंगे इंटरनेट सेवा प्रदाता, आईपी, आईएसपी की फुल फॉर्म है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एचटीएमएल में टैग किससे परिबद्ध कुंजी शब्दों के बने होते हैं? तो उसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कोणीय कोष्ठक। कोणीय कोष्ठक कुंजी शब्दों के बने होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओके, निजी कंप्यूटरों की कार्यक्षमता समाप्त हो जाने पर उत्पन्न कचरे को क्या कहते हैं? तो इसे हम कहते हैं ई कचरा। ठीक है, प्रदूषण में इसका भी जो है महत्वपूर्ण। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मल्टीपल कंप्यूटिंग, कंप्यूटिंग टास्क के लिए मेमोरी में स्पेस के पुनर्विन्यास, पुनर्विन्यास और आवंटन को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं memory management, memory management. Next है, एक सुबा, सुबाहर निजी कंप्यूटर जो आपकी गोद में रखने लायक छोटा सा होता है क्या कहलाता है?
तो इसे हम कहते हैं नोटबुक कंप्यूटर। ठीक है, नोटबुक कंप्यूटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी कंप्यूटर के प्रोग्रामन में बच्चों द्वारा प्रयुक्त भाषा प्राय कौन सी होती है? तो इसे, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, लोगो। ठीक है ना, लोगो लैंग्वेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोडांतरक, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं असेंबलर, एक प्रोग्राम है, वह निम्न में से किससे प्रोग्राम का रूपांतरण करता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कोडांतरण से मशीन तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक निबल कितने बिट के बराबर होता है? कई बार देखिए एग्जाम में पूछा गया है ये, एक निबल जो होता है वो कितने बिटों के बराबर होता है? तो उसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, आठ बिट की। ठीक है, आठ बिट की। एक मिनट, सॉरी, इसका आंसर जो है वो है ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी दिया हुआ है, तो ये चीज़ आप याद रखें। ठीक है, इसमें डाउट था क्वेश्चन में, आ, तो यहाँ पर दिया हुआ है, देख सकते हैं आप कि चार बिट्स को निबल कहते हैं और आठ बिट्स जो है वो बाइट कहलाता है। ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखना है। तो आपसे पूछ सकता है एक निबल कितना होता है, तो चार बिट्स होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी भी विस्तृत पर्ण या कहें कि स्प्रेडशीट में प्रथम कोष्ठिका जो होती है, कोष्ठिका जो होती है, उसका पता होता है, तो उसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ए वन। ठीक है, ए वन में। नेक्स्ट है, निम्न में से डी बी एम एस की पहचान कीजिए, तो उसका सही आंसर है option number B, M S Excel जो है वो डी बी एम एस का एक भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम में डेटा की सामग्री और स्थिति किसके द्वारा परिभाषित की जाती है? तो ये होती है option number A, meta data के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौथी पीढ़ी के कंप्यूटरों के निर्माण में प्रयोग किया जाता है, तो याद रखें इनमें प्रयोग किया जाता है सूक्ष्म संध संधारितों का। ठीक है, तो ये चीज़ आपको, या हम कह सकते हैं मिनी प्रोसेसर वगैरह हम कह सकते हैं इसमें, ठीक है ना, इंग्लिश में। ओके, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर होते थे, जो कि जिनका जो कार्यकाल था वो था 1940 से लेकर उन्नीस सौ चौवन तक के बीच में, तो यहाँ पर प्रयोग होता था ट्रांजिस्टर। द्वितीय पीढ़ी के जो कंप्यूटर आए उसमें आईसी चिप का इस्तेमाल होने लग गया। चलिए आपके लिए क्वेश्चन है कि आप बताइए आईसी चिप का आविष्कार किसने किया था, ये आपके लिए क्वेश्चन है। ठीक है, तीसरे पीढ़ी के जो कंप्यूटर थे उसमें इस्तेमाल होने लगा था किसका, एक मिनट, तीसरे पीढ़ी के कंप्यूटरों में जो इस्तेमाल हुआ था वो हुआ था आईसी चिप, ठीक है। दूसरे में ट्रांजिस्टर का, पहले में निर्वात ट्यूब का, सॉरी गलत हो गया था ये, निर्वात ट्यूब का प्रयोग पहले पहले कंप्यूटर पीढ़ी में और ट्रांजिस्टर का दूसरे पीढ़ी के कंप्यूटर में यानी सेकेंड जनरेशन के कंप्यूटर में, और आईसी चिप का थर्ड जनरेशन वाले कंप्यूटर में, और जो माइक्रो प्रोसेसर है, ठीक है ना, माइक्रो प्रोसेसर, उसका जो यूज़ है वो चौथी पीढ़ी के कंप्यूटर में देखने को मिलता है, ठीक है। 1971 तक, अभी से अभी तक जो है वो हम चौथी पीढ़ी का कंप्यूटर यूज़ करते हैं। अब देखिए यहाँ पे डेट भी पूछ ली गई है कि दूसरे पीढ़ी के कंप्यूटर का काल क्या था, तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी 1955 से 1964 तक में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन सा प्रोग्राम है जो प्रोग्रामों को मेमोरी में रखता है और उन्हें निष्पादित करने के लिए तैयार करता है? तो वो होता है लोडर, ठीक है ना, लोडर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लैन का पूरा नाम बताइए या पूरा रूप बताइए। तो लैन का पूरा रूप होता है लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक है। आपसे पूछ सकता है वैन करके भी, तो वाइड एरिया नेटवर्क इसका होता है, ठीक है। ये पूछा जाता है, देख सकते हैं आप, एमटीएस में भी पूछा गया और सीजीएल टीयर 1 में भी पूछा गया है क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कई कंप्यूटरों को एक छोटे से क्षेत्र में बिना टेलीफोन के तारों के परस्पर जोड़ दिया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे हम कहते हैं लैन यानी local area network. Next question है एल ए एन, यानी फिर से वही क्वेश्चन है, लैन पूछ रहा है इसमें। ओके, नेक्स्ट है, अब देखिए इसमें पूछ रहा है कि लोकल एरिया नेटवर्क में निम्न में से किस मंद का प्रयोग किया जाता है? तो उसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मोडेम का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, मोडेम का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट है, पहला कंप्यूटर माउस किसने बनाया था? तो पहला कंप्यूटर माउस बनाया था विलियम इंग्लिश ने, ठीक है, विलियम इंग्लिश ने। कब बनाया था? तो डेट आपको याद रखनी है 1960 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोग्रामिंग में कुछ कथनों की बार बार पुनरावृत्ति पुनरावृत्ति को प्राय क्या कहते हैं? तो इसे हम कहते हैं लूपिंग होना, ठीक है, लूपिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यम रेंज के मौसम पूर्वानुमान के लिए भारत द्वारा सबसे पहले कौन सा सुपर कंप्यूटर खरीदा गया? तो वो है option number A, Cray X M P fourteen. Next question है, सुपर कंप्यूटर का प्रयोग निम्नलिखित में से किस अनुप्रयोग के लिए किया जाएगा? तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, मौसम पूर्वानुमान के लिए। नेक्स्ट है, एच आर में एच आर किसके लिए है?
ठीक है, अब इसमें यहाँ पे देखिए आप कोष्ठ लगाया गया है, ठीक है ना, ब्रैकेट सा, ब्रैकेट एच आर ब्रैकेट में एच आर किसके लिए है? तो इसका सही आंसर है option number C horizontal rules के लिए, ठीक है ना, हॉरिजॉन्टल रूल के लिए प्रयुक्त किया गया है। और कंप्यूटर की भाषा में हम इसे एच टी एम एल भी कह सकते हैं, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। आपसे फुल फॉर्म पूछ सकता है एच टी एम एल का पूरा नाम, तो hyper hyper text markup language. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर में छवि को संग्रहित करने का एक प्रारूप नहीं है? तो उसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सभी छवि के प्रारूप हैं। ठीक है ना, जैसे कि बी एम पी हो गया, पी एन जी हो गया, जे पी जी हो गया, ये सारी के सारी इमेज कह सकते हैं कि इमेज का ही रूप है। और भी कई प्रकार की होती हैं, देख सकते हैं आप लोग। ये फाइल फॉर्मेट है सारी के सारी image file format, J P E G, J F I F, E X I F, T I double F, HEIF, BAT, B, B B G, ये सब जितना भी है ये सारे के सारे इमेज फाइल फॉर्मेट्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आई सी एम पी का प्रयोग किसके, किस लिए किया जाता है? तो उसका सही आंसर है option number C, error reporting के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छा एक चीज़ और, आई सी एम पी का पूरा नाम आपको याद रखना है, इंटरनेट कंट्रोल मैसेज प्रोटोकॉल। ठीक है, internet control message protocol. Next है, चलिए इस क्वेश्चन का आंसर आपको देना है कि अर्थमेटिक और लॉजिक यूनिट, अर्थमेटिक और लॉजिक यूनिट जो है के बारे में यहाँ कथन दे रखा है, इनमें से कौन सा कथन सही है? इसका आंसर आपको मुझे कमेंट में बताना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर में किसकी सहायता से परिकलन किया जाता है? परिकलन किया जाता है, इसका सही आंसर है डी ए एल यू। ठीक है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट के द्वारा। नेक्स्ट है, शब्द संसाधन में डॉक्यूमेंट के भीतर टेक्स्ट को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं cut and paste. Control C sorry control X जो है वो कट की शॉर्ट की होती है और कंट्रोल पी जो होती है पेस्ट की शॉर्ट की होती है। आपसे शॉर्ट की भी पूछी जाती है एग्जाम में। नेक्स्ट है, सब डायरेक्टरी बनाने के लिए किस एम एस डॉस कमांड का प्रयोग किया जाता है? तो उसका सही आंसर है option number B, M K D I R. Next है, इंटरनेट प्रौद्योगिकी के आरंभ में इंटरनेट पेज तैयार करने के लिए कौन सी भाषा प्रयोग की जाती थी? तो सही आंसर है option number B, H T M L, यानी हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज का। सो ये तो था हमारा वीडियो। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें ताकि ऐसी ही वीडियोस आपको मिलते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.